आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि निकृष्ट का विलोम शब्द क्या होता है और इसका अर्थ क्या होता है, और साथ में हम कुछ उदाहरण वाक्यों से भी इसे और अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले निकृष्ट का अर्थ समझते हैं। निकृष्ट का अर्थ होता है कम गुणवत्ता या स्थिति का होना या निम्न स्तर का, यानी कि कोई चीज़ जो inferior होती है उसे हम निकृष्ट कहते हैं। तो निकृष्ट का विलोम शब्द यानी कि विपरीतार्थक शब्द होगा उत्कृष्ट, और उत्कृष्ट का अर्थ होता है उच्च गुणवत्ता या स्थिति का होना या सर्वोत्तम स्तर का, यानी कि जो चीज़ Superior हो उसे हम उत्कृष्ट कहते हैं। तो आइए अब हम निकृष्ट और उत्कृष्ट को कुछ उदाहरण वाक्यों से समझें। जैसे कि आप कह सकते हैं कि निकृष्ट सेवा के कारण ग्राहकों ने होटल की निंदा की, तो इसका उल्टा आप कह सकते हैं उत्कृष्ट सेवा के कारण ग्राहकों ने होटल की प्रशंसा की। या फिर आप कह सकते हैं कि उसकी निकृष्ट मेहनत के कारण उसे पुरस्कार नहीं मिला, तो इसका उल्टा आप कह सकते हैं उसकी उत्कृष्ट मेहनत ने उसे पुरस्कार दिलाया।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।